तो ये देखो प्यारे बच्चे, इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है। अगर इस वाले क्वेश्चन को देखोगे तो अपने पास टू रेडियो एक्टिव sample है, ठीक है। थोड़ा सा इस क्वेश्चन को ध्यान देना। तो दो रेडियो एक्टिव sample है P एंड Q, जब वो डीके होते हैं तो वो बनाते हैं R। तो जब टाइम ज़ीरो था तो decay R at time T P and Q, तो P की जो P जो प्रेजेंट था वो four P four N naught था और Q जो है वो एन नॉट था और ये था ज़ीरो, ठीक है ना। यहाँ से कहा जा रहा है। तो ये कहते हैं कि इनका हाफ लाइफ भी यहाँ दिया है। हाफ लाइफ ऑफ P को मैं वन मान लेता हूँ तो हाफ लाइफ वन मिनट्स है, और Q को मैं टू मान लेता हूँ तो इसका हाफ लाइफ टू मिनट्स है, ठीक है ना। यहाँ पे यहाँ हाफ लाइफ दिया हुआ है P एंड Q का। तो there are no nuclei for present in initially are number of nuclei and P Q equal. जब P एंड Q, P और Q के न्यूक्लियाई इक्वल होंगे तो उस समय number of nuclei present in R. तो जब P एंड Q equal होंगे तो P, P भी टूट के R बनाता है, Q भी टूट के R बनाता है, ठीक है। तो T टाइम बाद जो है, अगर ये T टाइम बाद जो P है वो रिमेनिंग है, मान लो N P डैश रिमेनिंग है, और T टाइम बाद जो Q है वो अपना N Q डैश रिमेनिंग है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि यही यही जो है, ये जो समझना, ये जो है रिमेनिंग है, तो ये जो रिमेनिंग है तो इन दोनों का जो सम है N P dash plus N यहाँ से Q डैश की जो वैल्यू है ये पूछा जा रहा है, that is R, amount of R. समझ में आया? तो कितना बचा हुआ है वही तो आर है, क्योंकि P जो है Q R टूट चुका है और N Q जो है P टूट चुका है, तो ये बचा हुआ है। तो सबसे पहले देखो इस क्वेश्चन को करने के लिए कि कितने टाइम बाद अगर डीके हो रहा है, पहले वो कैलकुलेट करते हैं कि कितने टाइम बाद जो है, समझना इस प्रॉब्लम को, कि मान लेते हैं कि टी टाइम बाद ये दोनों नंबर ऑफ न्यूक्लियाई इक्वल होते हैं, तो after time T, after after time T, T time बाद जो uh, जो है इनके जो sample होते हैं एन पी और एन पी इक्वल होते हैं, तो एन पी टी टाइम बाद जो होगा वो फोर एन नॉट और वन बाई टू और यहाँ से टी और हाफ लाइफ इसका वन है, और एन क्यू टी टाइम बाद जो है वो एन नॉट यहाँ से और वन बाई टू यहाँ से टी और हाफ लाइफ इसका टू है, ठीक है ना। तो ये देख लेते हैं अपना, इन दोनों को इक्वेट कर दोगे, सिंस ये दोनों इक्वल हैं, equation number first and equation number second, तो यहाँ से फोर एन नॉट बाई यहाँ से one by two small T upon one is equal to यहाँ से एन नॉट और यहाँ से one by two small T by two यहाँ से, तो एन नॉट एन नॉट यहाँ से ख़त्म हो गया। तो ये तुम यहाँ से देखोगे कि आ, हाँ फोर यहाँ से आ जाएगा फोर और यहाँ से वन बाई टू यहाँ से टी बाई यहाँ से टू माइनस यहाँ से टी तो इसको इसकी जो वैल्यू आ जाएगी टू की पावर माइनस यहाँ से minus T upon two minus minus यहाँ से प्लस हो गया। तो यहाँ से जब इसको सॉल्व करोगे तो इधर बचा इधर बचा टू की पावर टू और इधर बचा टू की पावर टी बाई टू तो टी इज इक्वल टू चार सेकेंड। तो चार सेकेंड बाद जो है वो एन पी और एन क्यू इक्वल हो जाएँगे। तो डी के कितना हुआ ये निकाल लो। तो आफ्टर जो है after time t is equal to four second बाद फोर सेकेंड बाद जो है वो डी के हो गया। तो डी के हो गया है तो कितना डी के हुआ वो निकाल लेते हैं। तो डी के हुआ है एन पी तो वहाँ से फोर एन नॉट और यहाँ से वन बाई टू और फोर और डिवाइडेड बाई वन, ठीक है। तो ये जो है डी के जो हुआ होगा वो फोर एन नॉट और यहाँ से वन बाई यहाँ से तुम देखोगे फोर मतलब सिक्सटीन, मतलब एन नॉट बाई फोर जो है वो sixteen, T T equal to four time बाद डी के हुआ, खत्म हो चुका, ठीक है। उसी तरह से एन क्यू की जो वैल्यू है वो कितना हो जाएगा एन नॉट और यहाँ से वन बाई टू और यहाँ से फोर डिवाइडेड बाई टू, तो यह जाएगा टू, मतलब एन नॉट बाई फोर इतना डी के हो चुका है t equal to four time बाद। तो रिमेनिंग कितना है, तो रिमेनिंग जो है ये रिमेनिंग, ठीक है, रुको मैं पेन बदल लेता हूँ तो तुम्हें ज़्यादा फील आ जाएगा। बहुत सारे बच्चों को जो है वाइट कलर अच्छा लगता है ब्लैक पे। तो रिमेनिंग जो है वो एन पी डैश रिमेनिंग है, तो फोर एन नॉट माइनस जो डी के हो गया एन पी, तो यहाँ से आ जाएगा फोर एन नॉट और minus N naught by four, तो यह आ जाएगा fifteen N naught by four, that is remaining of N P dash, और ये आर बन चुका है, यही आर है सिंपल। तो remaining of N Q dash is equal to यहाँ से एन नॉट और minus N naught by four, that is यहाँ से थ्री एन नॉट अपान यहाँ से फोर, ठीक है, बात समझ में आया। तो अगर अब मैं यहाँ से चेक करूँगा, देखूंगा यहाँ से, तो ये आ जाएगा अपने को number of nuclei of R, तो आर की जो वैल्यू आ जाएगी वो N P dash plus N Q dash, यही बचा हुआ समझ fifteen N naught by four और प्लस यहाँ से three N naught by four, तो यहाँ से फिफ्टीन और तुम देखोगे यहाँ से ये आ जाएगा eighteen N naught by four, मतलब यहाँ से एन नॉट बाई फोर मतलब नाइन एन नॉट बाई यहाँ से तुम देखोगे तो टू, तो nine N naught by two मतलब सी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है। तो थोड़ा सा लेंदी प्रॉब्लम है, आई होप कि आपको मज़ा आ गया होगा। Thank you.